फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए गेहूँ के आटे के बने एक बहुत ही मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे आपने एक बार बना लिया ना तो आप हर बार इसी मज़ेदार से नाश्ते को ज़रूर बनाएँगे। क्योंकि फ्रेंड्स, ये नाश्ता देखने में भी बहुत अच्छा है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। फ्रेंड्स, रेसिपी बहुत ही आसान है, वीडियो को फुल वॉच करिएगा। हेलो फ्रेंड्स, Naaz Khan kitchen में आपका स्वागत है एक और नई रेसिपी के साथ। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ हमने लिया एक बाउल और इसमें हम ले रहे हैं एक कप गेहूँ का आटा, क्योंकि फ्रेंड्स हम हेल्दी तरीके से इस मज़ेदार से नाश्ते को बना रहे हैं तो हमने यहाँ पर एक कप गेहूँ का आटा लिया है और वन फोर कप हमने इसमें लिया है मैदा। आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं या फिर आप इस तरह से एक कप गेहूँ का आटा ले लें और थोड़ा मैदा ऐड कर दें। और फ्रेंड्स, अब टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। और फ्रेंड्स, अब इसमें हम डालने वाले हैं एक अंडा। तो देखिए, एक अंडा लिया है हमने, फोड़कर इसमें हमें डाल देना है। अगर फ्रेंड्स आप अंडा नहीं खाते हैं तो इसे आप स्किप कर दीजिएगा और इसमें आप ऑयल डाल सकते हैं। ऑयल बटर का इस्तेमाल करके इसका हम अच्छा सा एक डो लगा लेंगे। तो पहले सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और जब फ्रेंड्स अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो जाती हैं तो अब इसमें हम डाल देते हैं पानी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी कर कर डालना है हमें, एकदम से नहीं डालना है। और फ्रेंड्स, हमें इसका डो थोड़ा सा टाइट सा लगाना है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे, ना ही बहुत ज़्यादा हम डो को सॉफ्ट रखेंगे। बस जिस तरह से हम पूरियों का आटा गूंथते हैं बस उसी तरह का हमें डो लगाना है। तो बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसे गूंथते जाना है। अगर फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। अगर आप आधा अधूरा वीडियो देखकर रेसिपी बनाएंगे तो आपकी जो रेसिपी है ये गड़बड़ हो सकती है। आपको पहले वीडियो फुल वॉच करना है, फिर आपको इस रेसिपी को ट्राई करना है, तो ही ये जो रेसिपी है आपकी बहुत अच्छी तरह से बनकर तैयार होगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से पंच लगाते हुए डो हमने रेडी कर लिया है। तो अच्छे से हमारा डो लगकर तैयार हो गया है, लेकिन हमें इसे अभी 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखना होगा। तो हम इसे 10 मिनट के लिए कवर कर देते हैं और इसी तरह से रखकर छोड़ देते हैं। और जब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे, हम इसके लिए एक स्टफिंग रेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ हम ले लेते हैं एक बाउल और यहाँ मैंने दो बॉयल आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के हैं। इसको हमें पहले पील करना है, फिर हम इसे ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे मैशर से मैश कर सकते हैं, फॉक की हेल्प से भी इसे आप मैश कर सकते हैं। अगर आप ग्रेटर से इसे ग्रेट करेंगे ना तो ये अच्छी तरह से बारीक हो जाएंगे। तो देखिए, मैंने बारीक वाला ग्रेटर लिया है और इसी तरह से हम दोनों ही आलू ग्रेट कर कर ले लेंगे और बहुत ही अच्छी तरह से देखिए ये ग्रेट हो जाते हैं। इसी तरह से हमें बारीकी करना है।
तो फ्रेंड्स देखिए हमने आलू दोनों ही डाल दिए हैं अच्छी तरह से ग्रेट करके। अब इसमें हम डालने वाले हैं पनीर। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने पनीर का थोड़ा बड़ा टुकड़ा लिया है, लेकिन हम पूरा नहीं डालेंगे, आधा करके डालेंगे। तो अगर आपके पास पनीर हो ना ज़रूर डालिएगा, नहीं हो तो स्किप कर दीजिएगा। आप सिर्फ आलू से भी इस स्टफिंग को बनाकर तैयार कर सकते हैं। और देखिए जब पनीर अच्छी तरह से ग्रेट हो गया है तो अब इसमें हमें डालने हैं कुछ और भी मसाले। तो देखिए आधा चम्मच हम इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा पिसा हुआ आमचूर डालेंगे और थोड़ा सा आधा चम्मच डाल रहे हैं हम यहाँ पर भुना हुआ ज़ीरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डाल देंगे। और अब इसमें हम चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं और हम यहाँ पर डाल रहे हैं एक हरी मिर्च को बारीक कट करके लिया है, इसे डाल देंगे और अच्छे से सारी चीज़ों को फ्रेंड्स मिक्स कर लेंगे। अगर स्टफिंग को और चटपटा बनाना हो तो आप इसमें नमक मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिएगा। तो मैंने नॉर्मल सी स्टफिंग बनाई है जो पनीर के साथ में बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। अब फ्रेंड्स हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। अब इसे हम एक साइड पर रख देते हैं और हमने जो डो को सेट होने के लिए रखा था ना, अब हम उसे चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए हमारा डो भी अच्छे से सेट हो गया है। अच्छे से हम चेक कर लेंगे, थोड़ा सा पंच लगाते हुए चेक कर कर हम क्या करेंगे, इसे सरफेस पर निकाल लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स ये काम सरफेस पे बहुत अच्छी तरह से हो जाता है और डो भी अच्छी तरह से हमारा चिकना हो चुका है। तो चलिए सरफेस पे निकाल लेते हैं। अब देखिए सरफेस पे निकाल लिया है, थोड़ा और चिकना करेंगे। सरफेस पे निकालते हुए रोल बनाएंगे और रोल बनाते हुए हम इसके तीन बॉल बना लेंगे। तो बस हमें मीडियम साइज़ के तीन बॉल, बॉल बना लेने हैं। तो यहाँ मैं आपको दिखा देती हूँ, बीच में से पहले हम इसे इस तरह से लेवल में बराबर से कट कर लेंगे। देखिए अब इसके हम बॉल बना रहे हैं तो तीन बॉल बन रहे हैं इसके, तो तीन ही बॉल, बॉल बनाकर हमें इसको रेडी करना है। और बॉल बनाकर क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम इसे सरफेस पे थोड़ा सा खुश्क आटा डालते हुए इसको बेल लेंगे। तो फ्रेंड्स हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है और ना ही ज़्यादा पतला बेलना है, बिल्कुल नॉर्मल जिस तरह से हम चपातियाँ बनाते हैं बस इसी तरह से बेलेंगे, बहुत पतला नहीं करेंगे। फ्रेंड्स अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग वीडियो तो फुल वॉच कर लेते हैं लेकिन लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आप लोग से हम्बल रिक्वेस्ट है, वीडियो देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ये बिल्कुल फ्री होता है और इसी तरह से आपको मेरे चैनल पर नई नई रेसिपी देखने को मिलती रहेगी। तो देखिए बिल्कुल मीडियम साइज़ में हमने इसे बेला है, बिल्कुल गोल चपाती की तरह। अब बीच से देखिए एक नाइफ लेकर बिल्कुल लेवल से हमें इसे इस तरह से कट कर लेना है, बस दो पीस में करना है। और जो हमने फ्रेंड्स स्टफिंग बनाकर रखी है ना, वो हमें लेनी है और एक साइड में हम इसे रख देंगे, थोड़ा सा फैलाते हुए रखेंगे, एकदम से आपको एक ही जगह पर इकट्ठा नहीं करना है, वरना क्या होगा ये बीच में से खुल सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इसको बिल्कुल थोड़ा सा फैला दे फैला देना है इस तरह से। अब फ्रेंड्स हम नाश्ते को काफ़ी हेल्दी बना रहे हैं और यहाँ मैं ये नाश्ता जो है बच्चों के लिए बना रही हूँ।
तो बच्चे मेरे चीज़ बहुत शौक से खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया एक मोज़रेला चीज़ का पैकेट, तो इसमें से हम थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे। तो जितनी चीज़ डालना हो वो आपकी मर्ज़ी है, आप डाल दीजिएगा। और इसका साइड कॉर्नर पीस उठाकर इसके ऊपर अच्छे से कवर कर दीजिएगा और बिल्कुल स्टिक कर दीजिएगा। चाहे तो थोड़ा सा पानी लगाकर भी आप इसे स्टिक कर सकते हैं और नहीं लगाएंगे ना तो भी आसानी से ये अच्छे से स्टिक हो जाएगा। तो ये आपकी मर्ज़ी है। बहुत ही आसानी से फ्रेंड्स ये नाश्ता बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है, देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए मैंने इसे भी अच्छी तरह से सेट कर दिया है, चिपका दिया है स्टफिंग रखते हुए। अब अच्छे से इस तरह से चिपकाने के बाद फ्रेंड्स हमें इसमें डिज़ाइन देना है जिससे कि ये अच्छे से स्टिक भी हो जाएगा और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो उसके लिए देखिए मैंने एक फॉक लिया है, फॉक की हेल्प से हम इसमें देखिए इस तरह से निशान लगा रहे हैं जिससे कि नाश्ता हमारा और भी देखने में अच्छा लगेगा। खाने में तो टेस्टी होगा ही, लेकिन ये देखने में भी देखिए अच्छा लगने लगा है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हम और भी नाश्ते आपको बनाकर दिखा देते हैं। और फ्रेंड्स मेरे चैनल पे काफ़ी ज़्यादा नाश्ते की रेसिपीज़ अपलोड हैं, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। आपको मेरे चैनल पर तरह-तरह के नए-नए नाश्ते की रेसिपी देखने को मिलेगी, क्योंकि फ्रेंड्स हमेशा ही मैं आप लोग के लिए नई-नई रेसिपीज़ लाती रहती हूँ जिससे कि आप लोग कुछ नया सीख पाएँ। तो देखिए फ्रेंड्स हम बाकी का भी नाश्ता इसी तरह से आपको बनाकर दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स बनाने में आपको किसी तरह की मुश्किल नहीं लगेगी, ना ही कोई झंझट लगेगी, बहुत ही आसानी से आप इस नाश्ते को बना लेंगे। तो इस वाले नाश्ते में देखिए मैंने हल्का सा साइड कॉर्नर पर पानी लगा दिया है। पानी लगाकर भी बहुत ही आसानी से ये स्टिक हो जाता है और बिना पानी के भी ये स्टिक हो जाता है। तो ये आपकी मर्ज़ी है, आप जैसा चाहें इसे अच्छे से स्टिक करें और उसके बाद आप डिज़ाइन देकर नाश्ते को तैयार कर लें। और फ्रेंड्स हम जो भी नाश्ते की रेसिपीज़ लेकर के आते हैं पहले हम घर पर खुद ट्राई करते हैं, फिर हम आप लोग के लिए लाते हैं, जिससे कि आप लोग भी इस मज़ेदार से नाश्ते का लुत्फ़ उठा पाएँ। तो ये देखिए हमारे इस तरह से सारे नाश्ते बनकर तैयार हो गए हैं और यहाँ देखिए हमारे टोटल छः पीस बने हैं। और फ्रेंड्स ये छः पीस काफ़ी हैवी हो जाते हैं। अगर आप इसमें से एक से दो नाश्ते के पीस बच्चे के लंच बॉक्स में देंगे ना, बच्चे काफ़ी शौक से खाएंगे और बहुत ही पसंद करेंगे, आपसे बार-बार इस मज़ेदार से नाश्ते की डिमांड करेंगे। तो यहाँ ऑयल को हमने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है। और फ्रेंड्स जब ऑयल गर्म हो जाए ना तो आपको क्या करना है, गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर देना है, क्योंकि फ्रेंड्स हम इसे गर्म होने के बाद, ऑयल को गर्म होने के बाद मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करने वाले हैं, जिससे कि अंदर तक कुक भी होंगे, क्रिस्पी करारे भी बनेंगे और कलर भी बहुत ही अच्छा सा आएगा। तो देखिए तो फर्स्ट पेज में फ्रेंड्स हम तीन पीस डालकर इसे फ्राई करेंगे। और फ्रेंड्स आप इसे फ्राई करते वक्त ऑयल को इस तरह से ऊपर की ओर डालते जाइएगा, इससे क्या होगा, ये फूल जाएंगे और अच्छे फूले फूले से ये नाश्ता हमारे बनकर तैयार होंगे। देखिए फूले हुए दिख रहे हैं ना, बस इसी तरह से आपको फ्राई करते जाना है और ऑयल ऊपर से इसके ऊपर डालते जाना है, तो ये अच्छे से गोल मटोल फूले फूले बनेंगे।
और इसे हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर रहे हैं तो आप खुद देखें कलर कितना अच्छा आ रहा है, क्योंकि हमें इसे क्रिस्पी करारा सा बनाना है तो हम इसे हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे फ्राई। अगर आप इसे जल्दबाजी में फ्राई करेंगे ना तो कलर तो अच्छा आ जाएगा फ्रेंड्स, लेकिन खाने में अच्छे नहीं लगेंगे और अंदर तक अच्छे से कुक भी नहीं होंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है, आप मीडियम फ्लेम पर फ्राई करिए। मीडियम फ्लेम पे फ्राई करने से बहुत ही अच्छे लगेंगे ये। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे तीनों पीस बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं, बहुत ही अच्छा कलर भी आ गया है। तो अब हम एक एक करके फ्रेंड्स निकाल लेंगे। बस इतना ही कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना है, ज़्यादा ओवर कुक हम इसे नहीं करेंगे। तो देखिए इसे हम निकाल रहे हैं, वो तीनों ही बहुत ही अच्छे से फ्राई हुए हैं और देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, डिज़ाइन भी बहुत ही अच्छा आया है। बहुत ही सिंपल तरीके से फ्रेंड्स हमने इसमें डिज़ाइन दिया है। तो अब सेकंड पेज में भी जो तीन बचे थे ना पीस हमारे, वो डाल देंगे और सेम उसी तरह से हम इसे फ्राई करेंगे। ऊपर से थोड़ा थोड़ा ऑयल डालते जाएँगे, क्योंकि फ्रेंड्स इस तरह से फ्राई करने से ही नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा। देखिए फूल गया है नाश्ता। तो बस अब इसे हमें फ्लिप करना है और उलट पलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर कर हमें इसे भी निकाल लेना है। अब आप देखें आसानी से, बहुत ही आसानी से ये फ्राई हो गए हैं दोनों ही साइड से, कलर बहुत ही अच्छा आया है और ये फूले फूले बनकर तैयार हुए हैं। तो बस अब हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे भी अब हम निकाल लेंगे, क्योंकि हमारे फ्रेंड्स नाश्ता बहुत ही अच्छा क्रिस्पी करारा बना है, बहुत ही टेस्टी बना है। और फ्रेंड्स देखिए हमने सिर्फ एक कप गेहूं का आटा लिया था, ढेर सारा हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। अब देखिए फ्रेंड्स देखने में जितना ये अच्छा लग रहा है ना, यकीन मानिए खाने में आपको उससे कई ज़्यादा ये टेस्टी लगेगा। और फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी फूला फूला ये नाश्ता है। मैं आपको इसे अंदर से चेक कर कर भी दिखाऊंगी। देखिए कितना चीज़ी बना है, कितना अच्छा बना है। आप चाहें तो इसमें भर भर के भी चीज़ डाल सकते हैं। तो यहाँ देखें आप कितना अच्छा मज़ेदार सा चीज़ी मज़ेदार ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। आपको देखकर ही लग रहा होगा ये कितना टेस्टी बना है, कितना अच्छा बना है। तो फ्रेंड्स झटपट से बनने वाली रेसिपी है। आप इस मज़ेदार से नाश्ते को बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए, बच्चे बहुत ही शौक से खाना पसंद करेंगे, आपसे बार-बार इसी मज़ेदार से नाश्ते की डिमांड भी करेंगे। या फ्रेंड्स आपके घर अगर अचानक से मेहमान भी आ जाते हैं ना, तो उन्हें भी बनाकर खिलाइए, उन्हें भी ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग समोसा कचौड़ी खाने के शौकीन हैं तो आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाइए, क्योंकि फ्रेंड्स आप इस मज़ेदार से नाश्ते के आगे समोसा कचौड़ी भूल जाएंगे जब आप एक बार इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाएंगे। क्योंकि फ्रेंड्स इस मज़ेदार से नाश्ते के आगे आपको समोसा कचौड़ी भी फीका लगेगा। तो फ्रेंड्स अगर आप सुबह सुबह की जल्दबाजी में हैं और आपको कुछ समझ में नहीं आता कि हम जल्दबाजी में क्या बनाएं, तो फ्रेंड्स आप इस मज़ेदार से नाश्ते को झटपट से ज़रूर बनाएं। खाने में भी टेस्टी है, बनाना भी बहुत आसान है और इसे बनाने में आपको कुछ भी बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल तरीके से आप किचन के मौजूद सामान से इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाकर इंजॉय कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। उम्मीद है आपको आपके घर में सभी को ये मज़ेदार सी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें। कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको मेरी ये टेस्टी मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी।